नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आप सबकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है NVS एग्जाम की? दोस्तों अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए। आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग आप बेहतरीन तरीका से प्रिपरेशन करें और अब आप एक्टिव मोड में आ जाएं, क्योंकि NTA की तरफ से अब NVS का एग्ज़ाम डेट आने वाला है। ओके, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि NTA के द्वारा बहुत सारा एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया गया था और अब उसका एक एक करके एग्ज़ाम डेट declare किया जा रहा है। तो आइए आपको जल्दी से बताते हैं कि NTA के द्वारा जो आगे एग्ज़ाम होगा उसका शेड्यूल क्या है, किस किस एग्ज़ाम का डेट अभी दी गई है और अब आपके NVS का बारी है। ओके दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि अभी हम NTA के ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और आप लोग भी यहाँ पे आके चेक कर सकते हैं कि NTA के द्वारा ये इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि अपकमिंग जो एग्ज़ाम होगा, यानी कि आने वाला जो एग्ज़ाम होगा उसका कैलेंडर जारी किया गया है। तो आइए आपको बताते हैं कि किस किस एग्ज़ाम का डेट जारी किया गया है और उसके बाद आपको बताएंगे कि आपका NVS का एग्ज़ाम अब कब तक हो सकता है। ओके दोस्तों, आइए हम इसको डाउनलोड करते हैं और आप लोग यहाँ पे अच्छे से देख लें। ये NTA के द्वारा नोटिस जारी किया गया है कि किसी अपरिहार्य कारणवश NTA के द्वारा जो एग्जाम सब कंडक्ट करवाया जा रहा था उसको पोस्टपोन किया गया, कैंसिल किया गया था, है ना। और अब ये एग्जाम डेट जारी किया गया है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि NCET 2024 एग्जाम जो होगा वो 10 जुलाई 2024 को होगा और ये ऑनलाइन एग्जाम होगा। ओके, और इसके बाद आप लोग देखें CSIR UGC NET का जो एग्जाम होगा वो 25 से 27 जुलाई के बीच होगा और ये भी ऑनलाइन एग्जाम होगा। और इसके बाद UGC NET जून 2024 वाली जो एग्जाम होगा वो 21 अगस्त से 4 सितंबर के बीच होगा। ओके, और ये भी ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, जो कि ये पहले ऑफलाइन एग्ज़ाम होता था पेन एंड पेपर मोड, अब ये ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। ओके, तो दोस्तों NTA के तरफ से इस तीन एग्ज़ाम का डेट जारी किया गया है और अब आप लोग उम्मीद कर सकते हैं कि आपका जो NVS का एग्ज़ाम है वो इसके बाद ही लिया जाए, है ना, क्योंकि इसके बीच में या फिर इसके पहले होने का चांस बहुत ही कम है, बहुत कम। ओके, तो आप लोग अब ये मान सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम सितंबर में होने का चांस बहुत ज़्यादा है। तो आपके पास उतना भी टाइम नहीं है, ओनली जुलाई और अगस्त, क्योंकि जून तो अब ख़त्म हो चुकी है। आपके पास दो मंथ का टाइम है, आप अच्छे से मेहनत करते रहें। सितंबर में एग्ज़ाम होने का चांस बहुत ज़्यादा है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि दो मंथ का टाइम है तो आप लोग आराम करने लगेंगे कि अभी तो बहुत टाइम है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप मेहनत करते रहें, आप अच्छे से प्रिपरेशन करते रहें। यदि आपको एक सीट कंफर्म करना है तो जिसे जॉब लेनी होती है वो हमेशा एक्टिव रहते हैं। ओके, ना कि एग्ज़ाम डेट आने के बाद, ना कि एडमिट कार्ड आने के बाद वो एक्टिव होते हैं।
जो एग्जाम डेट आने के बाद, एडमिट कार्ड आने के बाद एक्टिव होंगे, उनका रिजल्ट आने का चांस बहुत कम होता है, बहुत कम। ओके, तो आप लोग हमेशा एक्टिव रहें, जब भी एग्जाम डेट declare की जाएगी आप लोग रेडी रहें एग्जाम देने के लिए। ज़्यादा चांस है सितंबर में होने का इसके अकॉर्डिंग। ओके, यदि NVS के द्वारा प्रेशर बनाया जाएगा NTA पे कि बीच में एग्जाम लिया जाए, बहुत डिले हो रहा है, तो हो सकता है कि इसके बीच में भी एग्जाम डेट डाल दे, लेकिन इसका चांस बहुत ही कम है। ओके, इसलिए आपको बोल रहे हैं कि आप एक्टिव रहें, हमेशा प्रिपरेशन करते रहें। और आपको इस चैनल पे हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस का, करंट अफेयर्स का बेहतरीन कंटेंट दे रहे हैं और आगे भी अभी आपको देंगे। और आप लोग अच्छे से एक्टिव हो जाएं, आपको भी एग्जाम तक बेहतरीन कंटेंट देंगे, जिससे आपका एक अच्छा खासा प्रिपरेशन और प्रैक्टिस हो पाएगा। ओके, तो दोस्तों NTA से संबंधित यही इन्फॉर्मेशन थी। यदि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दें। आप हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस का ऑल टू ऑल वीडियो देख लें, इसका प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा NVS हिंदी 2024 करके, NVS कंप्यूटर 2024 करके और NVS जीके 2024 करके आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।